तो दोस्तों इस वीडियो में आपसे मैं BCom Accounting and Finance course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। तो आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल में। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें क्योंकि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेज के बारे में भी वीडियोस मिल जाएंगी। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर आपसे मैं BCom Accounting and Finance course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो, तो यह कोर्स एक अंडर ग्रेजुएट लेवल की डिग्री का कोर्स होता है। तो यह कोर्स तीन वर्ष का कोर्स होता है जिसमें कुल छः सेमेस्टर होते हैं। BCom Accounting and Finance का एक ऐसा कोर्स होता है जिसमें आपको अकाउंटिंग और फाइनेंस के मूल तत्व समझने और उनका इस्तेमाल करने का आपको मौका मिलता है। इसमें आपको financial transactions, taxation, auditing, financial analysis जैसी जो चीज़ें होती हैं वो आपको पढ़ाई जाती हैं। यह कोर्स आपको एक अच्छी समझ बनाने में मदद करता है कि कैसे कंपनीज अपने पैसे को मैनेज करते हैं और फाइनेंशियल डिसीजंस लेते हैं। इस कोर्स में आपको बिजनेस के फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स के बारे में आपको गहराई से समझाया जाता है। आपको कंपनीज के ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करना, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को तैयार करना और उनको इंटरप्रेट करना आपको सिखाया जाता है। फाइनेंस पार्ट में आपको investment, risk management, financial markets और कॉरपोरेट फाइनेंस के जो कंसेप्ट्स होते हैं वो आपको स्टडी करवाए जाते हैं। आप समझते हो कि किस तरह से कंपनीज अपने फंड्स को इन्वेस्ट करती हैं ताकि उनका रिटर्न मैक्सिमाइज हो सके। इसके अलावा और भी काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं वो इस कोर्स के माध्यम से आपको स्टडी करवाई जाती हैं। और अगर दोस्तों आप इस प्रकार की फील्ड में अगर आप इंटरेस्ट रखते हो तब तो आपको जय कोर्स आपको ज़रूर करना चाहिए। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो इस कोर्स में आपको एडमिशन लेने के लिए दोस्तों आपको जो 12th की जो क्लास है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। आपको जो 12th की जो क्लास है उसे आपको कॉमर्स की स्ट्रीम के साथ आपको पास करनी पड़ेगी। आपको जो 12th की जो क्लास है उसे आपको 50% मार्क्स से ज़्यादा आपको पास करनी पड़ेगी, तो तभी आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल हो पाओगे। और साथ में दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है इस कोर्स के रिगार्डिंग वो डिफरेंट भी हो सकता है। अभी आपसे मैं Job Profiles के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें अगर आप इस कोर्स को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों आप फाइनेंशियल एनालिस्ट बन सकते हो, आप सीनियर अकाउंटेंट बन सकते हो, आप अकाउंट्स असिस्टेंट बन सकते हो, आप ऑडिटर बन सकते हो, आप फाइनेंशियल प्लानर बन सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आप जो क्रेडिट एनालिस्ट की जो जॉब है उसे भी आप हासिल कर सकते हो। तो यह सब आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से सेक्टर में आपको जॉब मिल सकती है।
अभी आपसे मैं सिलेबस के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यानी आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार का जो सिलेबस होता है उसे आप स्टडी करते हो। तो इस कोर्स में आप financial accounting, corporate accounting, business finance, income tax, accounting for managerial decisions etcetera जो टॉपिक्स और जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो आप इस कोर्स के माध्यम से दोस्तों आप स्टडी करते हो। और भी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान आपको करवाए जाते हैं। और साथ में दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ का जो सिलेबस है इस कोर्स के रिगार्डिंग बहुत डिफरेंट भी हो सकता है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे B Com finance and accounting course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेज के बारे में भी वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें भी एक बार जाकर ज़रूर देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको जय वीडियो कैसी लगी? अगर आपको जय वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।